तो हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jobs 4U में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो FCI watchman में जो रिक्रूटमेंट आई है 2021 के लिए, और जिसमें है ना अभी तक यूट्यूब में मेरे ख्याल से कोई भी यूट्यूबर नहीं होगा जिन्होंने जो इसके लिए practise set वगैरह चालू किया होगा। तो फिर एक कोशिश करते हैं, शायद उम्मीद करता हूँ ये जो नई कोशिश है मेरी तरफ से, I hope आप सभी को पसंद आई है। और देखिए ये जो मैं सीरीज़ चालू करने जा रहा हूँ है ना, practise set, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं practise set 1 है, जिसमें जनरल नॉलेज के क्वेश्चन आपको देखने देखने के लिए मिलेंगे और कैसा रहेगा सारा चीज़ आगे डिस्कशन करेंगे और आप लोग देखेंगे भी। अगर ये अगर आप ये पहला अगर आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, और, और कोई डाउट्स होते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए कि क्वेश्चन का लेंथ क्या होनी चाहिए, उसकी क्राइटेरिया और क्या होनी चाहिए। एटलीस्ट देखिए मैंने कोशिश करा है कि ये जो आपको सीरीज़ दे रहा हूँ, ये आज इसका फर्स्ट वीडियो है ना, डे फर्स्ट की वीडियो है, जिसमें आपको कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि बेसिकली टोटली बेस्ड रहेगा है ना जनरल नॉलेज के ऊपर में। प्रैक्टिस 1 है। अगर आप लोग का अच्छा प्रयास रहा, अगर आपको रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो ये वीडियो बहुत लंबे टाइम तक के, जब तक ये वैकेंसीज की एग्जाम डेट नहीं आ, नहीं आ जाता तब तक के डेली एक से दो दिन के गेप में या फिर कंटिन्यू आपको जितने भी है वीडियो आपको कंटिन्यू प्रोवाइड करते रहूँगा। तो प्लीज़ अगर आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपको लगता है कि आपका एग्जाम में थोड़ा बहुत काम आ सकता है, तो प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। और कोई डाउट्स या फिर और सुझाव होते हैं जैसे क्वेश्चन से लेके, तो आप प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट रहेगी प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए ताकि मैं उसका और आपके जितने भी डाउट्स होते हैं उसको क्लियर कर पाऊँ। तो फिर चलिए टाइम वेस्ट के बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ पे आपको जितने भी जनरल नॉलेज से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे वो एमसीक्यू टाइप्स के होंगे। और ये वीडियो लेक्चर का पहला सीरीज़ है ना, प्रैक्टिस फर्स्ट सेट ये है, फर्स्ट सेट सी है, जिसमें हम लोग बहुत सारे टॉपिक्स कवर करेंगे। जैसे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जैसे हिस्ट्री हो गया, जियोग्राफी हो गया, पॉलिटिकल साइंस, फिजिक्स और केमिस्ट्री, और जो करंट अफेयर्स है, वर्ल्ड जीके, इंडिया जीके और जनरल साइंस रिलेटेड आपको वेरियस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जितने भी जो एटलीस्ट जो जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से आएंगे, जनरल नॉलेज रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आने वाले हैं, मे बी उससे सिमिलर क्वेश्चन आपको देते जाऊँ ताकि एग्जाम के लिए थोड़ा बहुत आप लोग प्रिपेयर कर पाएँ। तो फिर चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। ओके, तो यहाँ पे आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन मैंने जो सेलेक्ट करा है आप लोग देख सकते हैं। I hope आप सभी को पसंद आएगा कि फर्स्ट क्वेश्चन है the national chemical laboratories in the located in, मतलब रा, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें फर्स्ट है मुंबई हो गया, बेंगलुरु हो गया और सी में हैदराबाद या फिर पुणे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। I hope. और एक चीज़ और कहना चाहूँगा, वीडियो में आगे बढ़ूँ इससे पहले आप लोग भी कोशिश करिएगा और जितने यहाँ पे आप लोग क्वेश्चन है कितना आप सॉल्व कर पाते हैं, प्लीज़ वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यहाँ पे जितने भी मैंने आप लोगों के सामने क्वेश्चन शो किए हैं उनमें से आपने कितने सही करे हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय अगर हम बात करते हैं राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है, तो वो आपके पुणे शहर में आपको देखने को मिलेगा। ओके, सो फिर चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है the national school of drama is situated in which of the following cities, मतलब राष्ट्रीय नाट्य विश्व मतलब विद्यालय निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है। ओके, तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं जिसमें होते हैं मुंबई हो गया, न्यू दिल्ली और भोपाल और लास्ट में कोलकाता, जिसका सही आंसर हो जाता है यहाँ पे आपको न्यू दिल्ली में जो नेशनल है ना ड्रामा स्कूल है वो सिचुएटेड है। ओके, सो चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पे हमारा जो थर्ड क्वेश्चन जो मैंने लिया है the first women to climb Mount Everest was, है ना, मतलब माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वेरियस ऑप्शन देखने को आपको मिलेंगे जिसमें आ, सही आंसर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ना जुंको तबेई इसका सही आंसर है। अगर देखिए कोई बाई डिफ़ॉल्ट मेरे से किसी चीज़ को बताने में गलती हो जाती है या फिर बाई चांस कोई मिस्टेक हो जाता है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में उसके लिए कमेंट सेक्शन है, तो देखिए अगर आप गलती बताएंगे तभी मैं उस चीज़ में सुधार कर सकता हूँ, लेकिन आप लोग की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, प्लीज़ आप ज़रूर बताइएगा कोई चीज़ मिस्टेक हो सकती है, क्योंकि देखिए मेरे चैनल पर अधिकतर जो है जॉब से रिलेटेड ही वीडियोस वगैरह आती है, लेकिन बहुत सारी डिमांड थी और अभी तक इसके बारे में किसी ने पहल चालू नहीं की थी, तो एटलीस्ट मैंने सोचा कि चलिए एक थोड़ा सा ही प्रयास करते हैं। अगर प्रयास आपको लोग पसंद आता है तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करिएगा। ओके, सो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन की ओर से। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फोर्थ क्वेश्चन है हमारा the Arjun award were instituted in this मतलब इन द ईयर, मतलब अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष में स्थापित किया गया था। ठीक है, अर्जुन पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष में की गई थी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपको चार ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसमें फर्स्ट होता है 1965 में या फिर उन्नीस में या फिर 1961 में या फिर 1975 में। तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों 1961 में अर्जुन अवार्ड की है ना अर्जुन पुरस्कार की स्थापना भारत में की गई थी। ओके, और ज़रूर आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि अर्जुन अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है। ओके, सो यहाँ पे चलिए फिर अगला क्वेश्चन है पांचवें नंबर का क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं विच ऑन द है ना which on the which one of the following countries is not a member of the OPEC. ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जो ओपेक का सदस्य नहीं है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं जिसमें फर्स्ट होता है अल्जीरिया या फिर इंडोनेशिया या मलेशिया या फिर नाइजीरिया। ठीक है, तो अगर मैं बात करूँ तो ओपेक का सदस्य चार ऑप्शन है जिनमें से सही आंसर हो जाता है मलेशिया, है ना। तो आप सभी को पता होगा कि ओपेक है ना, ओपेक का सदस्य जो है मलेशिया नहीं है। ओके, आई होप यहाँ तक आप सभी को आ, मतलब सारे चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ वो पसंद आ रहा होगा। सो नेक्स्ट बढ़ते हैं, हमारा छठवां नंबर का क्वेश्चन है who is the author of the book the rights of man. ठीक है, तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि द राइट्स ऑफ मैन पुस्तक के लेखक कौन है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे जिसमें फर्स्ट होता है थॉमस हार्डी या फिर थॉमस मान और उसके बाद थॉमस मोरे और यहाँ पे मतलब लास्ट वाला ऑप्शन हो जाता है थॉमस पेन। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों थॉमस पेन इसके सही आंसर है, यानी कि the rights of the man के, द राइट्स ऑफ मैन के राइटर कौन है, थॉमस पेन। ओके, सो चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हमारा सातवां नंबर का क्वेश्चन है, which of the following country is not member of ASEAN. तो निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जो आसियान आसियान कंट्री का सदस्य नहीं है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें फर्स्ट होता है है ना, ब्रुनाई ब्रुनाई दारुसलम और उसके बाद है कंबोडिया, वियतनाम या फिर इंडिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों इंडिया, है ना, इंडिया आसियान कंट्री का सदस्य नहीं है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक वर्ड यूज़ हुआ है आसियान, तो प्लीज़ आप सभी रिक्वेस्ट है कि आसियान का फुल फॉर्म आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए। जो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएगा आसियान का, मैं उनको हार्ट ज़रूर दे दूंगा। ओके, सो चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवां नंबर का क्वेश्चन है जो मैंने लिया है, India first took part of part in the Olympic Games in the year. ठीक है, मतलब भारत ने सबसे पहले भारत ने सबसे पहले ओलंपिक खेलों में भाग कब लिया था। तो यहाँ पे आप लोग चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें फर्स्ट होता है 1920 में, 1928 में, 1972 में, 1974 में। अगर मैं बात करूँ इसके सही आंसर तो यहाँ पे 1920 में दोस्तों, 1920 में भारत ने सबसे पहले ओलंपिक खेलों में भाग लिया था। ओके, सो चलिए आगे बढ़ते हैं। नौवां नंबर का क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, the first Asian Games were held in, है ना, मतलब पहले एशियाई खेल आयोजित किए गए थे। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि पहली बार, है ना, पहली बार जो एशियाई खेल है वो कहाँ आयोजित किए गए थे, जिसमें आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इंडिया हो गया, उसके मतलब सब सबसे पहले चाइना हो गया, सेकंड में इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, ईरान हो गया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, ओके, इंडिया। तो देखिए इंडिया में ही है ना सबसे पहले एशियाई खेल आयोजित किए गए थे। ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अब हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा दसवां नंबर का क्वेश्चन है, है ना, Toda Toda tribes mainly live in. तो टोडा जनजाति मुख्य रूप से भारत में कहाँ पाई जाती है या फिर कहाँ रहती है। ओके, तो यहाँ पे आपको भारत के कुछ राज्य देखने को मिलेंगे, जैसे फर्स्ट में अगर हम बात करें मध्य प्रदेश हो गया, तमिलनाडु, केरला या फिर उड़ीसा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे तमिलनाडु। ठीक है, तमिलनाडु में टोडा जनजाति मुख्य रूप से निवास करती है। तो उम्मीद करता हूँ मैं ये जो मैं आपको क्वेश्चन आप लोग सामने में रख पा रहा हूँ वो आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कम नहीं होनी चाहिए। ओके, और कोई डाउट्स होता है तो कमेंट सेक्शन रहता ही है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोग ग्यारहवें नंबर के क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं which of the following sanctuaries is well known for elephant. तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे वेरियस सेंचुरी मतलब चार सेंचुरीज के नाम दिए गए, जिनमें हो गया कान्हा सेंचुरीज, गिर सेंचुरीज, काजीरंगा और यहाँ पे पेरियार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, है ना, पेरियार जो है, पेरियार सेंचुरी जो है हाथियों के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य है। ओके, आई होप यहाँ तक किसी कोई डाउट नहीं होंगे। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर से। ठीक है, यहाँ पे हमारा बारहवां नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पे विच वन ऑफ द, है ना, which one of the following is not Baltic state, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा बाल्टिक राज्य के रूप में नहीं है। ओके, और यहाँ पे आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेरे को कमेंट करके बताइए कि बाल्टिक राज्य क्या होता है। अगर कोई और जिनको जितना ज़्यादा पता हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। ओके, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन हो जाता है बेलारूस, उसके बाद एस्टोनिया, उसके बाद लाटविया और या फिर है ना लिथुनिया। ठीक है, तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बेलारूस। ठीक है, बेलारूस जो है बाल्टिक राज्य के रूप में नहीं है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हमारा थर्ड तेरहवां नंबर का क्वेश्चन है, which one of the following is not an official language of the United Nation. मतलब यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ का अधि मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ की है ना, संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा नहीं है। ओके, तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें फर्स्ट होता है अरेबिक, उसके बाद सेकंड है चाइनीज़ या फिर पुर्तगाली है ना, या फिर स्पेनिश। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों पुर्तगाली। पुर्तगाली जो है यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जितने भी यहाँ पे अरेबिक हो गया, चाइनीज़ हो गया और स्पेनिश, ये तीनों जो हैं ऑलरेडी यहाँ पे जो यूनाइटेड नेशन है उसका ऑफिशियल लैंग्वेज है, लेकिन यहाँ पे जो पुर्तगाली है ना ये इसका ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। ओके, और यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आप लोग और कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा कि यूनाइटेड नेशन में कितने ऐसे लैंग्वेज है जिनको ऑफिशियली तौर पर उनका मतलब जो यूनाइटेड नेशन का आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया है। ओके, सो यहाँ पे हमारा चौदह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे है, in which one of the following state है ना, following state of India is the है ना पेमांग पेमा यंगत्से है ना मेंट, मतलब जो है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं इसको हिंदी में पढ़ देता हूँ। पेमा यंगत्से मठ भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जिसमें फर्स्ट होते हैं नागालैंड और सेकंड या फिर सेकंड हिमाचल प्रदेश या फिर थर्ड में सिक्किम या फिर फोर्थ में अरुणाचल प्रदेश। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सिक्किम। सिक्किम में ये जो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ जो मठ है वो सिचुएटेड है। ओके, अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर से, जिसमें पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है। I hope ये जो क्वेश्चन है ना ये आप सबको तो ज़बानी याद ही होगा, क्योंकि ये बहुत हाल ही में करंट अफेयर्स में रहा है। एटलीस्ट अगर मैं पिछले सत्र की बात करूँ तो ये बहुत ही सी ए और एन आर सी के लिए बहुत ज़ोर ज़ोर से इस पर शोर शराबा हुआ था, आप सभी को होता बहुत बड़ा मुद्दा था। तो यहाँ पे पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, article 370 of the constitution of applicable on to the state of, है ना, तो संविधान का अनुच्छेद 370 uh, किस राज्य पर लागू होता है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिख पा दे, दिख रहा है। I hope आप सभी को इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर भी मैं एक बार आप लोग के लिए ऑप्शन पढ़ देता हूँ, जिसमें फर्स्ट होता है नागालैंड हो गया, या फिर मिजोरम के लिए, या फिर मणिपुर के लिए, या फिर जम्मू एंड कश्मीर के लिए। तो इसका आंसर I hope आप सभी ने दे दिया होगा, फिर भी आप लोगों के लिए बता देता हूँ इसका सही आंसर अगर आपको नहीं पता तो इसका सही आंसर है डी, जम्मू एंड कश्मीर में 370 जो अनुच्छेद है, संविधान का अनुच्छेद 370 वो लागू किया गया है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं, हमारा सोलहवां नंबर का क्वेश्चन है, द एसिड ऑफ है ना गैस्ट्रिक जूस इज, मतलब जठर रस, जठर रस में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो जठर रस में कौन सा अम्ल पाया जाता है, आप सभी को इसका आंसर देना है। यहाँ पे चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें फर्स्ट फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन मतलब ऑप्शन है एसिटिक एसिड या फिर नाइट्रिक एसिड या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर सल्फ्यूरिक एसिड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हाइड्रोलिक एसिड। तो जठर रस में हाइड्रोलिक एसिड पाया जाता है। ओके, सो हम हम लोग बढ़ते हैं हमारे सत्रह नंबर के क्वेश्चन में। तो यहाँ पे सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, on July man walk in the moon for first time. तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि जुलाई की कौन सी तारीख को मनुष्य ने सबसे पहली बार मतलब चंद्रमा पे चला था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, सबसे पहले ऑप्शन पढ़ के आपको बता देता हूँ, क्या बीस बीस जुलाई को या फिर उन इक्कीस जुलाई को या फिर उन्नीस जुलाई को या फिर अट्ठारह जुलाई को। तो इसका सही आंसर है दोस्तों बीस जुलाई को, है ना। बीस जुलाई को मनुष्य ने सबसे पहली बार चंद्रमा में चलना प्रारंभ किया था, मतलब पहली बार चला था। और आपको ये भी बताना होगा कि बीस जुलाई मतलब सन कौन सा था, है ना, मतलब ईयर कौन सा था जिसमें आ, मतलब जो इंसान है उन्होंने पहली बार चंद्रमा में चलना प्रारंभ किया। ओके, सो अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे अट्ठारहवें क्वेश्चन की ओर से। हमारा अट्ठारहवां नंबर का क्वेश्चन है, who among the following is the author author of the book, है ना, ऑथर टू द बुक द, है ना, द नाम द नेम सेक। ठीक है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन, है ना, निम्नलिखित में से कौन द नेम सेक पुस्तक के राइटर हैं। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जिसमें फर्स्ट होता है अरुंधति रॉय या फिर अमिताभ घोष या फिर झुम्पा लहरी, है ना, झुम्पा लहरी, या फिर फोर्थ नंबर का ऑप्शन है किरण देसाई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों झुम्पा लहरी, है ना, Jhumpa Lahiri ji the the name sake पुस्तक की राइटर हैं। ओके, यहाँ पे अब हमारा उन्नीसवां नंबर का क्वेश्चन है, है ना, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Sabin Sabin award is given for the कन्वर, है ना, कंजर्वेशन ऑफ, मतलब साबिन पुरस्कार किसके संरक्षण के लिए दिया जाता है। ओके, तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, है ना, जिनमें से यहाँ पे फर्स्ट वाला आप लोग देख सकते हैं ना, एम्फीबियन, है ना, एम्फीबियन, और या फिर सेकंड में रेप्टाइल्स के लिए या फिर बर्ड्स के लिए या फिर कोरल्स के लिए, है ना, कोरल्स के लिए। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जिसमें फर्स्ट वाला ऑप्शन इसका ए सही हो जाता है। आई होप आप सभी को इसका आंसर पता रहा होगा। ओके, तो अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे बीसवां नंबर का क्वेश्चन है, फेमस प्लेयर केविन, है ना, famous player Kevin Pietersen belongs to, मतलब प्रसिद्ध खिलाड़ी जो पीटरसन है, केविन पीटरसन है, वो कहाँ से बिलोंग करते हैं, मतलब आ, किस राज्य या फिर किस देश से संबंधित हैं, है ना, वो कहाँ के निवासी हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वेरियस ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें फर्स्ट होता है केनिया या फिर इंग्लैंड से या फिर नाइजीरिया से या फिर है ना नामीबिया से, है ना, नामीबिया से। तो यहाँ पे इसका सही आंसर आप सभी को पता ही होगा। आई होप यहाँ पे इंग्लैंड इसका सही आंसर है। तो उम्मीद करता हूँ ये जो सीरीज़ है, ये जो पहली practise set है, आप लोग को पसंद आई होगी। देखिए ये मैं प्रॉपरली मैं कहीं पे पढ़ाता नहीं हूँ, ना मैं कोई प्रोफेशनल एजुकेटर हूँ, तो शायद कुछ चीज़ें छूट भी सकती हैं, लेकिन कोशिश करूँगा जैसे जैसे वीडियो की सीरीज़ आगे बढ़ती जाएगी, आप लोगों को सपोर्ट अच्छा रहा तो क्वेश्चन में धीरे धीरे सुधार होते जाएगा। इसलिए मैं आपसे रिकमेंडेशन और रिक्वेस्ट दोनों करता हूँ कि कोई चीज़ और हो सकता है जो आपको एक बढ़िया प्लेटफॉर्म मिल सके, तो प्लीज़ आप उस चीज़ को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, ताकि इसमें भी सुधार हो, चेंजेस हो, ताकि आप लोग का जो एग्ज़ाम आने से पहले आप लोग के लिए अच्छा अच्छा खासा आप लोग बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर्ड हो जाएँ, खास करके जीके के पर्सपेक्टिव से। तो फिर चलिए मिलते हैं इसके नेक्स्ट सीरीज़ में, तब तक सबको bye bye, have a great day, जय हिंद, वंदे मातरम।